हाँ भी बाल को बहुत सही जगह पर आई हो, example 3, ठीक है। इतने प्यार से उड़ा देंगे इसे, पता भी नहीं चलेगा। लेकिन एक शर्त है मेरी, अगर तुम्हें एग्जाम्पल समझ में आया ना तो फिर मुझे लाइक भी चाहिए, सब्सक्राइब भी चाहिए और शेयर भी चाहिए। चलो शेयर पर जैसे भी कर लो, लेकिन कमेंट ज़रूर चाहिए दोस्तों। कमेंट से मुझे लगेगा कि हाँ मैंने ठीक समझा रखा, और अगर नहीं समझ में आया तो मैं तो बाकी तुम्हारी मर्जी है, मैं तो तुम्हारी उंगलियों पर को टच कर नहीं रहा, हाँ क्या लिख रहे हो तुम, ठीक है। अब आ जाओ, कंसीडर ट्राइंगल ए सी बी। तू बिलर मत हुआ कर, बस मूड ख़राब कर दे मेरा। Consider triangle A C B right angle at C. तो सबसे पहले एक ट्राइंगल बनेगा जो राइट एंगल होगा कहाँ पे, सॉल्यूशन 1। चलो पहले ट्राइंगल बनाओ, ए बी सी, सी पर राइट एंगल है, सी पर 90 का बनाना, पता चला बी पे बना दिया, ठीक है। इन विच ए बी बराबर 29, ये दे रखी है 29, हाइपोटेनियस बोलते हैं इसको, और बी सी बराबर 21, ये दे रखी है 21, ये क्या होता है बेस, ठीक। ए सी चाहिए तो तुम्हें एक इसका फॉर्मूला पता है कि हाइपोटेनियस का square equal to base square plus perpendicular का स्क्वायर होता है। ये परपेंडिकुलर है ए सी। हाइपोटेनियस का 29 का स्क्वायर इक्वल टू बेस कितना है 21 प्लस पी स्क्वायर, यहाँ से पी निकल जाएगा, पी स्क्वायर बराबर हो जाएगा 29 का स्क्वायर माइनस 21 का स्क्वायर। 29 का स्क्वायर कितना बैठेगा और 21 का स्क्वायर कितना बैठेगा, ये हो जाएगा शायद 841 बैठेगा, इसका 841 बैठेगा और 21 का कितना बैठेगा 441, घट के क्या आ जाएगा 400। और बड़ा सीधा सा आंसर आया, P is equals to root चार सौ यानी कि 20, P इक्वल टू 20। तो हमें ये भी पता चल गई ये कितनी है 20, ठीक है, 20 नहीं 20, पता चला <laughs> 20 20 एक्सेंट में गड़बड़ी हो रही कहीं, ठीक। अब जब तुम पर ये चीज़ आ गई ना तो किसी के बाप से ऐसा क्वेश्चन नहीं बन सकता जो तुम्हें क्वेश्चन सोल्व ना हो। P बराबर लिख लो 20, B बराबर लिख लो 21 और H बराबर लिख लो 29। ये लो बॉक्स में बंद कर लो, ब्लैक बॉक्स में, ठीक है। अब वो हमसे कुछ भी पूछ ले, determine the values of cos square theta. Angle A B C theta दे रखा है, ए बी सी ये दे रखा है उसने थीटा, समझ में आई बात।
अब उसने जब ये थीटा दे दिया तो वो पूछ रहा है कि cos square theta plus sine square theta कितना होगा। अब लिखो first part, cos square theta plus sine square theta. मैंने तुम्हें एक पिछली वीडियो में बताए रखा है कि एक पंडित जो है हमारे पंडित बद्री प्रसाद, उनके पास एक मंत्र है हर हर भोले, ठीक है। ये क्या होता है? साइन थीटा। ये क्या होता है बीच वाला? ये ये बीच वाला होता है कोस थीटा। और ये क्या होता है ब्रदर? ये होता है tan theta, sine cos tan. बस जिसके ये याद है ना उसके पूरी trigonometry याद है। trigonometry से पता नहीं क्यों डरते हैं, क्यों हिलते हैं लोग। अब कोस स्क्वायर थीटा चाहिए, ये तो स्क्वायर तो बाद में कर दियो, स्क्वायर से कोई दिक्कत नहीं है, पहले कोस थीटा तो निकाल लो। कोस थीटा हो जाएगा बी अपॉन एच, तो यानी कि कोस थीटा की जगह लिखो बी अपॉन एच और इसका स्क्वायर कर दो, और साइन थीटा की जगह लिखो पी अपॉन एच। बी की वैल्यू क्या है? बी की वैल्यू है इक्कीस और एच की वैल्यू क्या है ट्वेंटी नाइन, ये लो। पी की वैल्यू क्या है बीस। इस क्वेश्चन में कद्दू झंडे गाड़ने पड़े तुम्हें, अपने आप आंसर आ रहा अपने आप, मैं तो कुछ कर भी नहीं रहा, मैं तो लिख रहा हूँ बस। इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस और उनतीस का स्क्वायर आठ सौ इकतालीस, बीस का चार सौ और इसका आठ सौ इकतालीस। नीचे वाले डिनोमिनेटर सेम है तो ऊपर वाले डायरेक्टली ऐड हो जाएंगे। एट फोर्टी वन, एट, अब ऊपर आ जाएगा एट फोर्टी वन और नीचे भी एट फोर्टी वन, यानी कि वन आ गया ये तो। तो तुम्हें देखो एक मूल मंत्र और पता कर लो यहाँ से, ये तो मैं तुम्हें एकदम गुपचुप बात बता रहा हूँ, किसी को बताना मत। जहाँ भी sine square theta plus cos square theta होगा ना, उसकी वैल्यू वन आएगी, ठीक है, चाहे कैसे ही भी हो। चलो अब आता है second part, cos square theta minus sine square theta, ठीक है। कोस स्क्वायर थीटा तो हमने निकाल लिया था ये रहा इक्कीस अपॉन ट्वेंटी नाइन, या चलो उससे कर लो। कोस थीटा कितना था बी अपॉन एच, इसका स्क्वायर दे रखा है। साइन थीटा कितना होता है पी अपॉन एच, इसका स्क्वायर दे रखा है। और बी कितना है इक्कीस, एच कितना है ट्वेंटी नाइन, माइनस पी कितना है बीस, एच कितना है ट्वेंटी नाइन। ऊपर वाला हो जाएगा चार सौ इकतालीस, उनतीस का स्क्वायर हो जाएगा आठ सौ इकतालीस, माइनस चार सौ आठ सौ इकतालीस। नीचे वाले डिनोमिनेटर सेम है तो ऊपर वाले डायरेक्टली घटेंगे, ऊपर क्या आ जाएगा इकतालीस अपॉन आठ सौ इकतालीस। तो हो गया झंडू बाम से वैल्यू आई, ठीक है। समझ में आया हो तो जिंदा लाइक चाहिए मुझे और जिंदे कमेंट चाहिए, ठीक है। और जिस जिन ने मिर्ज़ापुर देख लिया वो भी बताओ, किन किन्हों ने मिर्ज़ापुर देख लिया, ठीक है, बताओ कैसा लगा, मैं भी देखूंगा फिर।